हेलो दोस्तों, मेरे channel में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको लाल किला के बारे में बताने जा रहा हूं। लाल किला, जिसे रेड फोर्ट भी कहा जाता है, दिल्ली, भारत में स्थित है और इसे मुगल साम्राज्य के शाहजहां ने सत्रहवीं सदी में बनवाया था। इसका निर्माण 1638 से 1648 तक हुआ था। लाल किला को भारत के स्वतंत्रता संग्राम में भी एक महत्वपूर्ण स्थान के रूप में याद किया जाता है। लाल किला मुगल साम्राज्य के शाहजहां द्वारा लाल संदस्तोन से बनाया गया था। इसमें लाल और सफेद संदस्तोन का मिश्रण है, जिससे इसका विशेष रंग आता है। लाल किला की विशेषता में इसका शानदार वास्तुकला, भव्यता और लाल रंग की दीवारें शामिल हैं। इसमें दीवारों पर सुंदर मोतीफ और मकराने की कला का अद्वितीय संगम है। यह ऐतिहासिक महत्व के साथ दिल्ली का एक प्रमुख पर्यटन स्थल भी है। लाल किला के दर्शन से आप मुगल साम्राज्य के शानदार वास्तुकला, सुंदर बागबानी और ऐतिहासिक महत्व को अनुभव कर सकते हैं। आप यहां शाहजहां की दिल्ली को देखकर उस समय के गौरवशाली दौर को समझ सकते हैं। दर्शन के दौरान लाल किला की दीवारों पर अनूठी कला और वास्तुशिल्प का आनंद ले सकते हैं। लाल किला, जो दिल्ली में स्थित है, वह एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। इसे पुरानी दिल्ली क्षेत्र में बड़ी बाजार और रेलवे स्टेशनों के पास स्थित है, जिससे यह आसानी से पहुंचा जा सकता है। लाल किला, जिसे रेड फोर्ट भी कहा जाता है, दिल्ली, भारत में स्थित है। यह मुगल साम्राज्य के शाहजहां द्वारा सत्रहवीं सदी में बनवाया गया था। मुख्य विशेषताएं: रंगीन संदस्तोन। लाल किला की दीवारें लाल और सफेद संदस्तोन से बनी हैं, जिससे इसका विशेष रंग आता है। विशाल दीवारें। यह बड़ी ऊंची और मजबूत दीवारों से घिरा हुआ है, जो इसकी महत्वपूर्णता को और बढ़ाती हैं। हीरा महल। लाल किला के अंदर हीरा महल है, जो शाहजहां की महारानी के लिए बनाया गया था। नहरें और बागबानी। किले के आसपास विशाल बागबानी और नहरें हैं, जो इसे और भी आकर्षक बनाते हैं। मकबरा और मस्जिद। लाल किले के भीतर शाहजहां की मकबरा और जामा मस्जिद जैसी ऐतिहासिक स्थलें हैं। लाल किला भारतीय ऐतिहासिक और सांस्कृतिक धरोहर का महत्वपूर्ण हिस्सा है और पर्यटन स्थल के रूप में यात्री आकर्षित करता है। लाल किला का निर्माण 1638 से 1648 तक केवल 10 वर्षों में हुआ था। शाहजहां ने इसे मुगल साम्राज्य के सुप्रसिद्ध स्थान पर बनाया था और इसकी विशेषता और महत्वपूर्ण भूमिका के कारण यह शानदार किला बन गया है। हाँ, लाल किला एक पुरानी और महत्वपूर्ण स्थल है जो मुगल साम्राज्य के शाहजहां द्वारा सत्रहवीं सदी में बनाया गया था। इसका निर्माण 1628 से 1648 तक चला था और इसे भारतीय ऐतिहासिक और सांस्कृतिक धरोहर का हिस्सा माना जाता। हाँ, लाल किला एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है जो भारतीय ऐतिहासिक और सांस्कृतिक धरोहर का हिस्सा है। इसकी शानदार वास्तुकला, रंगीन संदस्तोन और उसकी महत्वपूर्ण ऐतिहासिक है।